हेलो बच्चों, let's read this question. The question says joint of elbow is of hinge type, ball and socket type, pivot type या नन ऑफ दीज. ठीक है, तो अगर हम देखें यहाँ पे जो एल्बो में जॉइंट होता है, इसको हम एक डायग्राम से समझते हैं। कंसिडर करो कि दिस इज आवर elbow और ये एल्बो जॉइंट है। ठीक है, तो यहाँ पे मूवमेंट कैसा होगा, यहाँ पे एस, इस तरीके से मूव कर सकते हैं और हम इस तरीके से मूव कर सकते हैं। मतलब देखिए अगर तो एक ही एक्सिस पे जो है मूवमेंट हो रहा है, ठीक है, एक ही एक्सिस पे मूवमेंट हो रहा है तो हम इसको क्या बोलते हैं, यूनी एक्सियल जॉइंट। ठीक है, क्योंकि एक ही एक्सिस पे मूवमेंट हो रहा है तो इसको हम क्या बोल देंगे, यूनी एक्सियल। ठीक है, ये एक टाइप का हिंज जॉइंट है। जैसे कि आप गेट नहीं खोलते बंद करते हो तो वहाँ पे जो हिंजेस प्रेजेंट होती हैं तो वो क्या हो जाता है, एक टाइप का हिंज जॉइंट हो जाता है। ठीक है, तो हिंज जॉइंट जो है हमारा करेक्ट आंसर चला जाएगा। तो ऐसा ही जॉइंट आपको नी में देखने को मिलता है, ऐसा ही जॉइंट आपको आपके एंकल में देखने को मिलता है। ठीक है, तो हिंज जॉइंट जो है वो करेक्ट चला जाएगा। Ball and socket type type में क्या होता है, एक बोन तो ऐसे बॉल की तरह होती है, ठीक है, एंड दूसरी बोन जो होती है ऐसे सॉकेट फॉर्म करती है, दूसरी बोन इस तरीके से होती है। तो ये बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है जिसमें काफी मूवमेंट होता है, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। पिवट जॉइंट, पिवट जॉइंट भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देखो पिवट जॉइंट जो है हमारे कहाँ प्रेजेंट होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि ये एक बोन है, ठीक है, उसको मैं थोड़ा सा बना के समझाती हूँ आपको तो क्या पता समझ आ जाए। ठीक है, मान लो कि ये एक बोन है, दूसरी बोन जो होती है वो यहाँ पे प्रेजेंट होती है इसके बीच में। तो हम मान लो कि हमने जो है एक उंगली फंसाई है एक सर्कल के अंदर, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे इस उंगली को हमने यहाँ से अटैच किया है, यहाँ से अटैच किया है, तो हम या तो इस डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं या इस डायरेक्शन में मूव हम नहीं करते हैं हमारे सर हिला के, तो उसको हम पिवट जॉइंट कहते हैं। ठीक है, तो पिवट जॉइंट में नो मूवमेंट होता है। नो मूवमेंट मतलब ऐसा नहीं है मूवमेंट नहीं हो रहा है, नहीं वाला मूवमेंट होता है। ठीक है, सो पिवट जॉइंट क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, नन ऑफ दीज भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है that will be option A. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 227 पे मिलेगी। आई होप कि आपका क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।